तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो दोस्तों आज मैं नेदर वर्ल्ड में जा रहा हूं और मैं लेने जा रहा हूं एंशिएंट डेब्रिस ब्लॉक, ठीक है। तो उसके लिए मैंने माइनिंग की है। पहले देखो मैं नेदर क्वार्ट्स के लिए भी थोड़ी बहुत माइनिंग किया हूं, तो तब मुझे दो तीन ब्लॉक मिल गए थे ऊपर ही, ठीक है। मतलब ज़्यादा नीचे तक माइनिंग नहीं करनी पड़ी मुझे। फिर उसके बाद मैंने पता किया, क्योंकि मुझे इस ब्लॉक की ज़रूरत थी, तो मुझे जानकारी मिली कि मतलब हमें जैसे मतलब अपने वर्ल्ड में हमें डायमंड के लिए माइनिंग करनी पड़ती है, काफ़ी नीचे जाना पड़ता है माइनिंग करते हुए, वैसे इस ब्लॉक के लिए भी माइनिंग करनी पड़ती है और काफ़ी नीचे जाना पड़ता है। और ऐसी जगह माइनिंग करनी पड़ती है जहाँ पे लावा ना आए, नहीं तो फिर लावा आ जाएगा तो हम लोग माइनिंग कर नहीं सकते हैं। तो इसलिए क्या है, मैंने ऐसी जगह ढूंढ लिया और वहाँ पर क्या है मतलब थोड़ा बहुत लावा आया तो वो मैंने बकेट में भर लिया, तो उसके बाद वहाँ पर लावा ख़त्म हो गया था। वैसे दोस्तों मैंने एक बात और चेक की कि अगर ऊपर की साइड में लावा अगर नहीं है तो फिर उसके बाद उस जगह आप नीचे तक माइनिंग करते जाओ तो एक दो जगह आपको लावा ज़रूर मिलेगा, लेकिन उसको बकेट में भर लो तो फिर वहाँ पे लावा ख़त्म हो जाएगा। और जब आप काफ़ी नीचे तक माइनिंग करते हुए चले जाओगे ना, तो फिर उसके बाद वहाँ पे आप लगातार माइनिंग करते जाओ, वहाँ पे लावा भी नहीं आएगा और मतलब काफ़ी दूर तक आप माइनिंग कर सकते हो। बस यही है कि इतनी दूर तक ही माइनिंग करनी है कि मतलब ऊपर की साइड में कहीं पे वहाँ पे लावा आ जाएगा तो फिर वो सीधा डायरेक्ट नीचे तक भी आ सकता है, तो इसलिए थोड़ा सोच समझ के भी करना पड़ता है, नहीं तो क्या ऊपर लावा की नदियाँ भी भरी रहती है। दोस्तों डेब्रिस ब्लॉक जैसे कि मैंने दो तीन तो कट कर लिए वहाँ पे, वो तो मुझे ना मतलब नेदर क्वार्ट्स के चक्कर में दिखाई दिए थे। ये देखो ये वाला भी यहाँ पे नेदर क्वार्ट्स दिखाई दी, तो फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे से सारे ब्लॉक हटाए ना, तो मुझे एक ये एंशिएंट डेब्रिस ब्लॉक भी दिखाई दिया। चलो तो अभी यहाँ पे काफ़ी सारी नेदर क्वार्ट्स के ब्लॉक भी है, तो ये भी मैं कट कर लेता हूँ क्योंकि ये भी काफ़ी ज़्यादा मेरे काम आती है यार। वैसे यार दोस्तों शुरू में मुझे माइनक्राफ्ट जब खेलना नहीं आता था तब इतना मैं दिमाग नहीं लगा पाता था, लेकिन अब काफ़ी चीज़ें मैं माइनक्राफ्ट में सीख चुका हूँ। तो इसलिए अब मुझे ये भी पता चल गया है कि जैसे हम लोग माइनिंग करते जा रहे हैं ये मतलब नेदर वर्ल्ड में, और जैसे समझ लो मतलब एक ब्लॉक हमने तोड़ा और वहाँ से लावा निकल के आने लगा, तो वहाँ पर पहले मैं क्या करता था, उसी जगह पर मैं माइनिंग करना बंद कर देता था। मैं ये सोच लेता था कि आगे यार लावा आ गया, लेकिन फिर उसके बाद मेरे दिमाग में धीरे धीरे आइडिया आए, एक बकेट में अपने बैग में रखने लग गया मतलब अधिकतर, और मतलब जैसे लावा आता था तो मैं बकेट में वो लावा भर लेता था, तो उससे आगे फिर वो पूरा लावा ख़त्म हो जाता था। साथ ही साथ दोस्तों मैंने एक चीज़ और पता की है नेदर वर्ल्ड में कि अगर जैसे कि लावा की नदी भरी हुई है अपने नेदर वर्ल्ड में, और समझ लो कि आपको वो पूरी नदी बंद करनी है, मतलब कि वहाँ पे से लावा पूरी तरह से हटाना है, तो ऊपर की साइड से जहाँ से लावा आ रहा है वहाँ पे आपको ब्लॉक लगाना है, और साथ ही साथ फिर नीचे की साइड में आके आपको वहाँ पे है ना मतलब ग्रेवल डाल देनी है। तो ग्रेवल अगर आप लोग डालोगे ना तो धीरे धीरे ग्रेवल डालते डालते मतलब पूरा लावा वहाँ पर ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि पानी तो काम करता है नहीं नेदर वर्ल्ड में, तो इसलिए आप ग्रेवल ही डालोगे तभी वो लावा वहाँ का ख़त्म होगा और पूरा मैदान बन जाएगा। उसके बाद में वहाँ पे टॉर्च लगा दो तो मॉब्स भी काफ़ी कम स्पॉन होने लग जाते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख लो कि मुझे डेब्रिस के तीन ब्लॉक तो मिल चुके हैं। बाद में मुझे इसकी और भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी तो उसके लिए मैं और ज़्यादा माइनिंग करूँगा। अभी फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ अपने वर्ल्ड में, ठीक है, मतलब अपने विलेज पे। और यहाँ पे आज मैं अपने लिए डायमंड की आर्मर बनाने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से आप लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई डायमंड की आर्मर कब बनाओगे। तो आज वो दिन आ चुका है जब मैं डायमंड की आर्मर बना रहा हूँ अपने लिए, ठीक है। अपने पास में वैसे डायमंड की कमी नहीं है यार, मैंने एक ही दिन में इतनी माइनिंग की थी, पूरे दिन में लगा रहा था माइनिंग में और इतने डायमंड में लेकर आया था। तो चलो अभी मैंने मतलब मेरे पास में डायमंड का ब्लॉक था, मैंने पूरा ब्लॉक बना के रखा हुआ था, तो उससे मैं वापस डायमंड बना लिया हूँ और अब मैं आर्मर बना सकता हूँ। देखो कितनी सारी आर्मर बना सकता हूँ यार, अगर मैं सारे के सारे ब्लॉक के डायमंड बनाऊँ ना तो काफ़ी सारे आर्मर बन जाएगी वैसे तो। चलो तो यार दोस्तों यहाँ पे देख लो कि मतलब मैंने ना सारे के सारे आर्मर बना लिया, अब बस बूट और बनाना है। तो ओके बूट भी बना दिया है मैंने, थोड़ा जल्दी जल्दी काम कर दिया मैंने। ओके तो अभी जितने भी डायमंड है ना इनके वापस फिर से ब्लॉक बना देता हूँ। तो टोटल बारह ब्लॉक रह चुके हैं अब मेरे पास में डायमंड के। अब दोस्तों देखो मैं ब्लॉक वापस इसलिए बना लेता हूँ क्योंकि इससे क्या है थोड़ी जगह बच जाती है अपनी चेस्ट में। जैसे कि काफ़ी चीज़ें ऐसी होती है जैसे आयरन होती है, आयरन के ब्लॉक बना लो तो वापस आप चाहो तो आयरन को कैसे भी काम में ले सकते हो, इंगट बना लो या फिर नगेट बना लो। तो वैसे क्या है कि मतलब जगह कम घेरते हैं ना, तो इसलिए मैं ब्लॉक बना के रख देता हूँ। वैसे कुछ चीज़ें ऐसी भी है जिनके ब्लॉक बना देते हैं तो वो वापस फिर वो चीज़ नहीं बनती जो पहले रहती है। जैसे कि अभी नेदर क्वार्ट्स है, इसके मैं एक बार मतलब गलती से ब्लॉक बना दिया था दो तीन, और उसके बाद में मैंने देखा ना क्राफ्टिंग टेबल में तो वो वापस नेदर क्वार्ट्स बन ही नहीं सकती थी, तो इसलिए मैंने सोचा यार ये तो नुकसान कर लिया मैंने अपना। तो चलो अभी जो डायमंड के आर्मर है वो तो मैं रख देता हूँ यहाँ पे। अब अपने पास में डायमंड के आर्मर भी आ चुकी है, मतलब कि बन चुकी है। तो दोस्तों डायमंड के आर्मर तो मैंने बना दी, उसके बाद में मैं आ गया था तुरंत नेदर वर्ल्ड में। और यहाँ पे मैं यही सोच रहा था कि यार किधर की साइड माइनिंग करें जहाँ पे लावा ना आए, तो इसलिए फिर उसके बाद मैं इधर की साइड में आया। यहाँ पे मुझे आसपास में कहीं पे ऊपर की साइड में भी लावा दिखाई नहीं दे रहा था, तो मैंने सोचा कि एक बार यहाँ पे चल के नीचे तक माइनिंग करते हैं। तो यहाँ पे मैं काफ़ी नीचे तक माइनिंग करता हुआ चला गया था और तब मुझे यहाँ पे एंशिएंट डेब्रिस के काफ़ी सारे ब्लॉक मिले। वैसे तो मैंने काफ़ी दूर तक माइनिंग की थी और अभी देखो मैं ब्लॉक कट करते करते जाऊँगा ना नीचे, उसके बाद में आपको पता चल जाएगा कि मैंने कितनी माइनिंग की है। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि मतलब यार मैंने फिर ये ब्लॉक पहले ही कट क्यों नहीं किया। तो देखो मैं पहले जब माइनिंग करने आया था ना तब मैं आयरन की पिकेक्स बना के लेकर आया था। मान लो कि यार गलती से किधर से भी कुछ भी मतलब लावा आ जाए या कुछ भी ऐसा हो जाए कि मतलब मैं किल हो जाऊं, तो मेरी जो मतलब डायमंड की पिकेक्स है ना वो भी चली जाएगी। तो इसलिए मैं सोच रहा था कि यार थोड़ा सोच समझ के करना चाहिए सब कुछ। तो इसलिए पहले मैंने मतलब तैयारी यही की कि यहाँ पे पहले तो मैंने माइनिंग की आयरन की पिकेक्स है और उसके बाद में अब मैं लेकर आ चुका हूँ यहाँ पे डायमंड की पिकेक्स। तो यहाँ पे देख लो मैंने इतनी दूर तक माइनिंग की है यार, काफ़ी दूर तक मैंने सारे के सारे ब्लॉक कट कर लिए और काफ़ी मतलब दिमाग लगा लगा के माइनिंग की है। यहाँ पे लावा भी आया था एक दो जगह पे, लेकिन वो मैंने बकेट में भर लिया।
अब देखो यहाँ पे मैं इस तरह से पूरी जगह बना के गया था, मतलब जो ये ब्लॉक है ना एंशिएंट डेब्रिस के, इसके चारों तरफ के ब्लॉक मैंने कट कर लिए थे। वो इसलिए कि मतलब यार जैसे मैं डायमंड के बाद में पिकेक्स लेकर आऊँगा और जैसे मैं एंशिएंट डेब्रिस के ब्लॉक को कट करूँ और पीछे से लावा निकल के आ जाए, तो हो सकता है, वैसे तो ऐसा होगा नहीं, लेकिन फिर भी मुझे थोड़ा बहुत ऐसा लग रहा था कि यार क्या पता मैं किल हो जाऊँ और मेरी डायमंड की पिकेक्स चली जाए, तो इसीलिए मैंने पहले ही पूरी तैयारी कर दी थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे किल होने का कोई सवाल ही नहीं है, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं बताऊँ आप सभी को कि यहाँ पे है ना मैंने माइनिंग की ना इतनी दूर तक, तो उसके बाद में यहाँ पे इस जगह पे काफ़ी ज़्यादा मॉब्स स्पॉन होने लग गए, पता नहीं क्यों, लेकिन यार काफ़ी ज़्यादा मॉब्स स्पॉन हो रहे हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े बहुत टॉर्च भी लगाई है ताकि मॉब्स स्पॉन ना हो, लेकिन नेदर वर्ल्ड में इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार टॉर्च लगाने के बाद में भी। देखो यहाँ पे एक भी मॉब्स नहीं था, मैंने सभी को किल कर दिया था, लेकिन उसके बाद में मैंने जब टॉर्च लगाई उसके बाद में भी ये चूरन देखो स्पॉन हो रहे हैं लगातार। अब पता नहीं यार ये दोस्तों क्यों स्पॉन हो रहे हैं, और ये देखो पूरी की पूरी भीड़ आ गई यहाँ पे। चलो तो यार दोस्तों पहले तो इनको किल करता हूँ, नहीं तो क्या है ये मेरे पीछे पड़े रहेंगे, ये क्या है मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे और मुझे एंशिएंट डेब्रिस के ब्लॉक भी कट करने नहीं देंगे। तो अभी देखो मैं यार एक बार ढूंढता हूँ मैंने कहाँ कहाँ पे ब्लॉक छोड़े थे। हाँ एक यहाँ पे भी था, तो इसको कट कर लेता हूँ। वैसे ये तो मुझे सामने की साइड में दिखाई दे रहा है। वैसे यार दोस्तों एक बात है कि मतलब पहले मुझे पता नहीं था कि नेदर वर्ल्ड में ग्रेवल भी मिल जाती है, लेकिन अब जाके मुझे पता चला, मतलब कुछ दिन से मुझे पता चला, जब मैंने ज़्यादा माइनिंग की ना तब पता चला कि यार यहाँ पे ग्रेवल भी काफ़ी ज़्यादा मिलती है। तो यहाँ पे से मैंने शायद ब्लॉक कट कर लिया, हाँ यहाँ पे से तो ले लिया मैंने ब्लॉक। और इधर की साइड में यार कहाँ पे हो सकता है, और मैंने ब्लॉक तो काफ़ी सारे ढूंढे थे यार माइनिंग करते हुए। ये देखो बीच में एक सुअर भी आ चुका है यार, इसको तो किल करना पड़ेगा, नहीं तो ये क्या है मेरे पीछे पीछे आएगा, मतलब यार हेल्थ कम कर देता है, ये भी बड़ा बेकार होता है वैसे तो। चलो तो थोड़ा खाना वाना भी मिल चुका है मुझे। इधर की साइड में यार मैंने ब्लॉक कट नहीं किए, मैंने पूरे रास्ते निकाले थे यार, मतलब इतनी मेहनत इसीलिए तो की थी, मतलब बाद में कोई दिक्कत ना आए। चलो तो यहाँ पे पहले मैं ब्लॉक कट कर लेता हूँ यार, वो इसलिए कि मतलब यार मैं थोड़ा ऊपर से माइनिंग करूँगा, क्योंकि यार पीछे से पता नहीं लावा निकल के आ जाए तो मैं जल भुन के सब्जी बन जाएगी मेरी, इसलिए। चलो तो ये वाले ब्लॉक भी मैंने ले लिए यार दोस्तों, अब तो ठीक ठाक ब्लॉक मैंने कट कर लिए हैं। लेकिन अभी भी दोस्तों मुझे याद आ रहा है कि मैंने मतलब एक दो जगह और ऐसी छोड़ी थी जहाँ पे मैंने ना एंशिएंट डेब्रिस के ब्लॉक छोड़े थे वहाँ पे। तो पहले तो इस जगह को बंद कर देता हूँ क्योंकि यहाँ से मैंने ब्लॉक कट कर लिया है, ठीक है। तो इस जगह जाने का अब दोबारा कोई काम नहीं रहा है। हाँ तो यार वो इधर की साइड में थी वो जगह, मुझे भी थोड़ा थोड़ा याद है कि यार जब मैंने माइनिंग की थी तो इधर की साइड में आया था, यहाँ पे भी मैंने ब्लॉक कट किए थे नीचे की साइड तक। और जहाँ पे दोस्तों मुझे कुछ भी नहीं मिला ना, वहाँ पे फिर मैंने क्या किया कि मतलब ये जो नेदर रैक के ब्लॉक है यही लगा दिए थे वापस। अब दोस्तों देखो अगर आपको भी एंशिएंट डेब्रिस की माइनिंग करनी है तो यहाँ पे देख लो, मेरी कोऑर्डिनेट्स पे ध्यान दे लो। यहाँ पे आके मैंने जब माइनिंग की ना तब जाके मुझे थोड़े बहुत ये ब्लॉक मिले हैं। वैसे तो कम ही मिले हैं लेकिन इसी जगह पे ये सबसे ज़्यादा मिलते हैं, नहीं तो अगर आप ऊपर की साइड में नेदर वर्ल्ड में इसकी माइनिंग करोगे तो ये और भी कम मिलेंगे, ठीक है। इसी जगह पे सबसे ज़्यादा मिलते हैं, इसकी मैंने जानकारी की, इसलिए इसी जगह पे आके मैंने माइनिंग करना स्टार्ट किया है।
बस यार दोस्तों आपको जो ये बीच वाली कोऑर्डिनेट्स है ना मेरी, इस पे ध्यान देना है और इतना ही नीचे आके आपको माइनिंग करना है नेदर वर्ल्ड में, तब जाके आपको ये एंशिएंट डेब्रिस ब्लॉक ज़्यादा मिलेंगे। वैसे ये है कि मतलब लावा भी आ सकता है, तो लावा के लिए बकेट साथ में रखना ताकि फटाफट से लावा को भर लो यार। और साथ ही साथ ब्लॉक तो कुछ रख लेना अपने बैग में, ताकि जैसे लावा आए या तो ब्लॉक लगा देना वहाँ पे, या फिर लावा को भर लेना यार बकेट में। चलो तो यार दोस्तों अभी मेरे पास में लगभग 10-11 एंशिएंट डेब्रिस के ब्लॉक हो चुके हैं और इतने काफ़ी रहेंगे अभी तो फ़िलहाल यार। मैंने काफ़ी माइनिंग कर ली, वैसे भी मैं काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ यार। नौ ही ब्लॉक हुआ है, मुझे लग रहा था यार 10-11 हो चुके होंगे, लेकिन नौ ही है यार अभी तो। तो दोस्तों पहले मैंने जितनी भी माइनिंग की थी ना वहाँ पे सारे के सारे ब्लॉक ख़त्म हो चुके थे, मतलब एंशिएंट डेब्रिस के सारे ब्लॉक मैंने कट कर लिए थे जितने भी मुझे दिखाई दिए जो मैंने पहले छोड़े थे। उसके बाद में मैंने और ज़्यादा आगे तक माइनिंग की और तब जाके मुझे यहाँ पे और ब्लॉक दिखाई दिए, ठीक है। तो 9 ब्लॉक पहले हो चुके थे, 10 11 12, टोटल 12 ब्लॉक अब अपने पास में हो चुके हैं। साथ ही साथ यहाँ पे नेदर क्वार्ट्स है तो ये भी कट कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ अपने वर्ल्ड में और यहाँ पे मैं अपने घर के पास में था, तो यहाँ पे मुझे ये ट्रेडर दिखाई दिया। तो ये क्या है, यहाँ पे कैक्टस सेल कर रहा है यार, तो मैं जल्दी से कैक्टस ले लेता हूँ। वैसे काम तो कुछ नहीं आएगा कैक्टस, लेकिन फिर भी अपने पास में हर चीज़ होनी चाहिए। और साथ ही साथ ये वाला पता नहीं क्या ब्लॉक है, ये भी ले लेता हूँ यार, कुछ आगे जाके काम आ जाए इसलिए मैं ले लेता हूँ, इससे कुछ भी ये नई चीज़ें देता है तो। क्योंकि यार देखो जो कैल्प थी वो भी इसी ने दी थी मुझे, तो इसलिए यार ये काम की चीज़ें तो देता है। अब यही है कि हम टाइम पे नहीं लेंगे तो फिर उसके बाद ये बाद में दे या नहीं दे कुछ पता नहीं रहता, तो इसलिए टाइम पे ले लेना चाहिए। ये हर बार क्या है, हर चीज़ नहीं देता है ज़्यादातर, तो मैंने ये देखा है। जैसे कि कैल्प आज तक इसने मुझे एक ही बार दी है और उसी टाइम मैंने इससे बाय कर ली थी, तो इसलिए मेरे पास में कैल्प आई थी। तो यार दोस्तों अभी अपने पास में एंशिएंट डेब्रिस के ब्लॉक भी आ चुके हैं और साथ ही साथ डायमंड के आर्मर भी बन चुके हैं। तो अब बाकी तैयारी हम आगे के एपिसोड में करेंगे, तो बस देखते रहिए माइनक्राफ्ट के वीडियो और साथ ही साथ हमें सपोर्ट करते रहिए दोस्तों। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस वीडियो पे 500 लाइक का एम रखा है मैंने दोस्तों, तो बस इस लाइक एम को पूरा कर देना यार दोस्तों किसी भी तरह से। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।